दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में पंचायत चुनाव में मुखिया को 36 तो जीप सदस्य के लिए 20 चुनाव चिन्ह। आइए जानते हैं किसको क्या मिला सिंबल। जी हाँ, पंचायत चुनाव को लेकर प्रशासनिक स्तर पर तैयारियां शुरू हो गई है। जिले में 10 चरणों में पंचायत चुनाव कराया जाएगा। एक सप्ताह के अंदर जिले में ईवीएम भी उपलब्ध हो जाएगा। इसके बाद एफएलएलसी का कार्य शुरू कर दिया जाएगा। एफएलएलसी के बाद ही चुनाव प्रक्रिया में इसका उपयोग किया जाना है। आयोग की ओर से एक गाइडलाइन जिला को भेजा गया है। इसी के तहत सामाजिक दूरी, स्वच्छता और अन्य नियमों का अनुसरण करते हुए मुकम्मल तैयारी करने को कहा गया है। वहीं आयोग ने मुखिया पद के लिए 36 चुनाव चिन्ह तय किए हैं। ग्राम पंचायत के मुखिया पद के लिए चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशियों के लिए मोतियों की माला, ढोलक, कलम और दवात, टेम्पू पुल, बैगन, ब्रश, चिमनी, कैमरा, मोमबत्तियां, काट गाड़ी, ब्लैक बोर्ड, गाजर, बाल्टी, मोर, हंसिया, जग, केतली, कुआं, सेब, डीजल पंप, टॉफी, छड़ी, मोबाइल, सिटी, चूड़िया, टोकरी, जंजीर, टेलीविजन, ऊँट, किताब, तोता, वायुयान, उगता हुआ सूरज, खजूर का पेड़ व पपीता चुनाव चिन्ह के रूप में निर्धारित किया है। तो वहीं पंचायत चुनाव में जिला परिषद सदस्य पद के चुनाव के लिए 20 चुनाव चिन्ह निर्धारित किए गए हैं। इनमें पतंग, लेडी पर्स, लेटर बॉक्स, ताला और चाबी, मक्का, प्रेशर कुकर, रेल का इंजन, आरी, अंगूर का गुच्छा, सिलाई की मशीन, स्लेट, मछली, वैन, मेज, टेबल, लैंप, गैस का चूल्हा, कांच का गिलास, हारमोनियम, टोप तथा जलता हुआ दिया इनमें शामिल है। वहीं पंचायत चुनाव में ग्राम कचहरी के पंच पद के प्रत्याशियों के लिए 10 चुनाव चिन्ह निर्धारित किए गए हैं। पंच पद के प्रत्याशी गुड़िया, चापाकल, कुर्सी, टॉर्च, ट्रैक्टर, सीढ़ी, तराजू, डमरू, कबूतर व बल्ला चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ेंगे। वहीं सरपंच पद के प्रत्याशी के लिए 21 चुनाव चिन्ह तय किए गए हैं, जिसमें स्टोव, मोटरसाइकिल, नल, बल्ब, चौका बेलन, जोड़ा बेलन, स्टूल, बगुला, लड्डू, हल, टमटम, बांसुरी, टाइपराइटर, माचिस, छाता, भोजन की थाली, खल, मुसल, पानी, जहाज, ट्रक, चरखा व खुरपी शामिल है। बड़ी खबर, मौसम विभाग ने जारी किया बहत्तर घंटों का येलो अलर्ट, बारिश के साथ वज्रपात के आसार। जी हां, सूबे में मानसून की सक्रियता बनी हुई है। हर रोज राज्य के किसी न किसी भाग में भारी बारिश हो रही है। उत्तर बिहार और पश्चिम चंपारण के इलाके में कुछ जगहों पर भारी बारिश हो रही है। मौसम विभाग के अनुसार अगले 24 घंटे में सूबे के अधिकतर भाग में मेघ गर्जन के साथ हल्की से मध्यम बारिश के आसार है। उत्तर बिहार सहित राज्य के शेष भाग में भी एक दो जगहों पर भारी बारिश हो सकती है। बारिश के सिस्टम की सक्रियता को देखते हुए राज्य के सभी जिलों के लिए मौसम विभाग द्वारा येलो अलर्ट जारी किया गया है। यह अलर्ट बहत्तर घंटों के लिए जारी किया गया है।
इस दौरान वज्रपात की भी आशंका जताई गई है। मौसम विभाग के अनुसार एक चक्रवर्ती परिसंचरण की स्थिति झारखंड व उसके आसपास बनी हुई है, जिससे सूबे में बारिश के सिस्टम को मजबूती मिली है। बड़ी खबर, गंगा, बूढ़ी गंडक, बागमती समेत प्रमुख नदियों में बढ़ रहा है जलस्तर, कई गांवों में घुसा बाढ़ का पानी। जहां उत्तर बिहार से गुजरने वाली गंगा, बूढ़ी गंडक, बागमती समेत प्रमुख नदियों में जलस्तर फिर से वृद्धि शुरू हो गई है। इससे बाढ़ प्रभावित इलाकों की स्थिति गंभीर होने लगी है। समस्तीपुर में बूढ़ी गंडक में पानी बढ़ने से समस्तीपुर दरभंगा डाउन लाइन पर ट्रेनों का परिचालन रोक दिया गया है। पश्चिम व पूर्वी चंपारण, शिवहर, सीतामढ़ी में कई जगहों पर पानी चढ़ने से आवागमन ठप है। दरभंगा के हनुमान नगर में बाढ़ की स्थिति विकराल हो रही है। यहाँ की सभी चौदह पंचायतें बाढ़ से प्रभावित हो गई है। बड़ी खबर, बाढ़ के कारण रेल सेवा प्रभावित। समस्तीपुर रेल पुल पर बढ़ा पानी का दबाव, डाउन लाइन पर परिचालन बाधित। जी हां, बिहार में धीरे धीरे बाढ़ की स्थिति बिगड़ती जा रही है। बाढ़ के कारण रेल सेवा भी प्रभावित होने लगी है। समस्तीपुर में बूढ़ी गंडक के जलस्तर में इजाफा होने के कारण रेल पुल पर पानी का दबाव बढ़ गया है, जिसके कारण समस्तीपुर दरभंगा डाउन लाइन पर ट्रेनों का परिचालन बंद कर दिया गया है। हालांकि राहत की बात यह है कि अप लाइन पर ट्रेनों का परिचालन हो रहा है। रेलवे ने इस लाइन पर चलने वाली कुछ ट्रेनों का रूट डाइवर्ट किया है और कुछ ट्रेनों के परिचालन में आंशिक बदलाव किया है। बड़ी खबर, बस में मनमाना भाड़ा वसूलने वालों पर कार्रवाई, चौहत्तर ड्राइवरों ने भरा जुर्माना, दस गाड़ियां जब्त। जी हां, राज्य में शनिवार को बस में मास्क नहीं लगाने और मनमाना भाड़ा वसूलने को लेकर प्रशासन ने विशेष जांच अभियान चलाया। यात्रियों से ज्यादा भाड़ा लेने वाले चौहत्तर बस चालकों पर जुर्माना ठोका गया। साथ ही प्रशासन ने दस बसों को भी जब्त किया है। यात्रा के दौरान कोरोना प्रोटोकॉल का पालन नहीं करने वाले ड्राइवरों के ऊपर भी कार्रवाई की गई और उनका चालान काटा गया। शनिवार को सार्वजनिक गाड़ियों में मनमाना भाड़ा वसूली के खिलाफ बिहार के सभी जिलों में विशेष जांच अभियान चलाया गया। जिलों में बस स्टैंड एवं ऑटो स्टैंड से सार्वजनिक परिवहन के वाहनों के खुलने से पहले यात्रियों का फीडबैक लिया गया और शिकायत मिलने के बाद संबंधित बस मालिक और बस चालकों पर कार्रवाई की गई। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने बताया कि बसों में मनमाना भाड़ा वसूली को लेकर कई जिलों से शिकायतें मिल रही थी, जिसके बाद यह कार्रवाई की गई। बिहार के पांच जिलों में सात सड़कें होगी चकाचक, केंद्र सरकार ने एक दशमलव पंचानवे अरब किए मंजूर। जहां राज्य के पांच जिलों में सात सड़कों की चौड़ाई बढ़ाकर बेहतर बनाने के लिए पथ निर्माण विभाग की निविदा समिति ने करीब एक अरब पंचानवे करोड़ रुपए की मंजूरी दी है। इसमें सीतामढ़ी, वैशाली, मोतिहारी, पूर्णिया और दरभंगा जिला शामिल है। पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने संबंधित पदाधिकारियों को तय समय पर गुणवत्ता के साथ निर्माण कार्य पूरा करने का निर्देश दिया है।
बड़ी खबर, बिहार में बालू बना सोना, पटना समेत सात जिलों में बालू की भारी किल्लत। जहां राज्य में पटना समेत सात जिलों में बालू नहीं मिल रहा है, इससे निर्माण कार्य बाधित हो रहा है। इसके कारण सौ सीएफटी बालू की कीमत बारह हजार रुपये तक पहुंच गया है। फिलहाल एक जुलाई से तीस सितंबर तक नदियों में बालू खनन बंद है। हालांकि खान एवं भूतत्व विभाग की तरफ से इन तीन महीनों के लिए राज्य की औसत खपत से अधिक मात्रा में बालू का स्टॉक होने का दावा किया जा रहा है। इसके बावजूद लोगों के लिए बालू उपलब्ध नहीं है। सूत्रों के अनुसार राज्य के 19 जिलों में एक सौ पंचानवे लाइसेंसधारी विक्रेताओं के पास करीब पंद्रह दशमलव चौसठ करोड़ सीएफटी बालू उपलब्ध है। साथ ही आठ जिलों में नदी घाटों के बंदोबस्तधारियों ने 30 जून तक बालू खनन किया। इनमें नवादा, बांका, अरवल, किशनगंज, बेतिया, वैशाली, मधेपुरा और बक्सर जिला शामिल है। दूसरी तरफ पटना, भोजपुर, सारण, रोहतास और औरंगाबाद जिलों में नदी घाटों के बंदोबस्तधारियों ने एक मई से खनन कार्य करने से मना कर दिया था। साथ ही गया जिले के बंदोबस्तधारी ने पहले ही बालू घाटों का संचालन करने से मना कर दिया था। बड़ी खबर, बिहार के जेलों में भीड़ कम करने के लिए कैदियों को किया जाएगा रिहा, सरकार ने तय किए मानक। जी हां, सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के अनुसार राज्य के जेलों से भीड़ भाड़ कम कर कैदियों को रिहा करने की कार्यसूची तैयार कर ली गई है। शीर्ष अदालत ने सात मई को राज्यों को उच्च स्तरीय समिति गठित कर कैदियों को जमानत पर रिहा करने एवं उन्हें कोरोना संक्रमण से बचाने की पहल करने का निर्देश दिया था। आपको बता दें कि कैदियों को अंतरिम जमानत, जमानत पेरोल व सजा माफी देकर रिहा किया जा सकता है, जिसमें जो सात साल या उससे कम सजा के मामले में बंद है उसे रिहा किया जा सकता है। जो सीआरपीसी की धारा 436 के तहत बंद किए गए हैं, जो धारा 107, 108 एवं एक सौ इक्यावन के तहत जेल में बंद है, जो 10 साल की सजा प्राप्त है लेकिन गंभीर रूप से बीमार है, जो न्यायालय की अवमानना के जुर्म में जेल में बंद है, उन्हें ही रिहा किया जाएगा। इसके अलावा इसमें वैसे कैदियों को रिहा नहीं किया जाएगा जो NDPS, TADA, POTA, UPA, anti hijacking, POCSO कानून के दोषी हैं, जो आतंकी गतिविधियों, money laundering, arms act, Bihar crime control act, acid attack जैसे संगीन गुनाह में दोषी हैं, जो आतंक अपराध में दोषी है और जो अभ्यस्त अपराधी है, अप्रवासी कैदियों को भी रिहा नहीं किया जाएगा। बड़ी खबर, बिहार के इस जिले में बेरोजगारों को डाक विभाग दे रहा है मौका, अभियान चलाकर 2000 तक को दी जाएगी नौकरी। जी हां, बिहार के सिवान जिले में कोरोना काल और लॉकडाउन के कारण बेरोजगार हुए लोगों को डाक विभाग मौका दे रहा है। इसके लिए डाकघर से जुड़े और रोजगार पाओ अभियान शुरू किया गया है। इस अभियान के तहत 1500 से 2000 युवाओं को डाक विभाग अपने डाक जीवन बीमा, ग्रामीण डाक जीवन बीमा, एसबी स्पीड पोस्ट पार्सल से जोड़कर उन्हें रोजगार प्राप्त करने का अवसर प्रदान करेगा। प्रधान डाकघर के पोस्ट मास्टर रामकिशोर प्रसाद ने बताया कि आज युवाओं को रोजगार की जरूरत है और डाक बैंक से लोगों को वित्तीय समावेशन की जोड़ने की जरूरत है। लोग बीमा योजनाओं में निवेश भी कर सकते हैं, अपना बीमा भी करवा सकते हैं एवं अभिकर्ता बनकर रोजगार भी प्राप्त कर सकते हैं। डाक विभाग द्वारा इस मुहिम को गांव-गांव तक पहुंचाने और लोगों को डाक जीवन बीमा, ग्रामीण डाक जीवन बीमा, एसबी माई स्टाम्प से जोड़कर उनका बीमा करवाने के साथ साथ अभिकर्ता बनाकर रोजगार भी देने का कार्य किया जा रहा है। बड़ी खबर, बिहार बोर्ड मैट्रिक व इंटर के रजिस्ट्रेशन के लिए एक और मौका। जी हां, बिहार बोर्ड ने मैट्रिक और इंटर परीक्षा 2022 में शामिल होने के लिए नियमित और स्वतंत्र कोटि के छात्रों को एक बार फिर रजिस्ट्रेशन का मौका दिया है। स्कूल 9 से 15 जुलाई तक ऐसे छात्रों का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं जिनका अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया है। बोर्ड के अनुसार रजिस्ट्रेशन का अंतिम मौका 16 फरवरी तक दिया गया था। इसके बावजूद कई विद्यार्थियों का रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया था। रजिस्ट्रेशन के लिए यह अंतिम मौका दिया गया है। बोर्ड द्वारा मान्यता प्राप्त स्कूलों को ही रजिस्ट्रेशन करने का मौका दिया गया है। रजिस्ट्रेशन शुल्क नियमित छात्रों को 220 व स्वतंत्र कोटि के छात्रों को 320 रुपये देना होगा। बिहार में कल यानी सोमवार से खुलेंगे स्कूल कॉलेज, 50 फीसदी छात्रों के साथ होगी क्लास। जी हां, बिहार में सोमवार से स्कूल कॉलेज और यूनिवर्सिटी खोलने का आदेश जारी कर दिया गया है। अल्टरनेट दिनों में 50 फीसदी क्षमता के साथ छात्रों को स्कूल जाने की अनुमति दे दी गई है। आपके जानकारी के लिए बता दें कि सोमवार से ग्यारहवीं और बारहवीं के स्टूडेंट को स्कूल में बुलाया जाएगा। सभी छात्रों को और स्टाफ को निर्धारित कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करना अनिवार्य होगा। आधे छात्रों के लिए स्कूल एक दिन और बाकी आधे छात्रों के लिए अगले दिन लगेगा। इसी तरह स्कूल कॉलेज में सोशल डिस्टेंसिंग रखी जाएगी। बड़ी खबर, June term and exam form जमा करने की लास्ट डेट इग्नू ने आगे बढ़ाई। जहां Indira Gandhi national open university ने जून टीईटी परीक्षा के लिए ऑनलाइन जमा करने की समय सीमा बढ़ा दी है। इसके अनुसार परीक्षार्थी 12 जुलाई 2021 तक परीक्षा के लिए फॉर्म भरकर जमा कर सकते हैं। ऐसे में छात्र छात्राएं ध्यान दें, जिन्होंने अभी तक अप्लाई नहीं किया है वे इस दौरान अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म जमा करने के लिए स्टूडेंट को आधिकारिक वेबसाइट IGNOU dot A C dot in पर लॉगिन करके कर सकते हैं। अगली बड़ी खबर, पूर्व विधायक मंजीत सिंह फिर से जेडीयू में हुए शामिल, कहा नीतीश कुमार मेरे राजनीतिक पिता। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में जदयू फिर से अपनी ऊंचाई को प्राप्त करेगा। बिहार में जदयू का मतलब नीतीश कुमार है। नीतीश कुमार का बिहार में कोई विकल्प नहीं हो सकता है। विजय चौधरी शनिवार को पार्टी कार्यालय में पूर्व विधायक मंजीत सिंह को जदयू में शामिल होने के मौके पर बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि हम सब मिलकर अपनी पुरानी ऊंचाई प्राप्त करेंगे। घर वापसी के साथ ही मंजीत सिंह को पार्टी का प्रदेश उपाध्यक्ष बनाया गया है।
अगली बड़ी खबर, बिहार के मंत्री मुकेश सहनी ने मछुआरा दिवस पर बांटा स्मार्टफोन, यूपी में इतनी सीटों पर चुनाव लड़ने का कर दिया ऐलान। जी हां, मछुआरा दिवस के मौके पर वीआईपी पार्टी के अध्यक्ष व मंत्री मुकेश सहनी ने पार्टी कार्यकर्ताओं के बीच स्मार्टफोन का वितरण किया। पार्टी के आईटी सेल के सैकड़ों कार्यकर्ताओं ने उन्हें अपने हाथों से लेटेस्ट मोबाइल गिफ्ट किया। बिहार के सभी जिलों से आए कार्यकर्ताओं के चेहरे पर काफ़ी खुशी देखी गई। स्मार्टफोन पाकर सभी काफ़ी उत्साहित दिखे। मुकेश सहनी ने अपने भाषण में कहा कि 25 जुलाई को फूलन देवी की शहादत दिवस को मनाया जाएगा। यूपी के प्रत्येक जिले में यह मनाया जाएगा। खासकर 18 मंडल में उनकी एक बड़ी मूर्ति का निर्माण कराया जाएगा। 2022 के यूपी चुनाव में पार्टी 160 सीटों पर उम्मीदवार खड़ा करेगी, जिसके लिए हम सभी ने कमर कस लिया है। और अंत की बड़ी खबर, दूसरे दिन भी 100 से कम नए संक्रमित मिले, 12 जिलों में एक भी कोई मरीज नहीं। जी हां, बिहार में पिछले 24 घंटे में सतासी नए कोरोना संक्रमित पाए गए हैं, तो वहीं 12 जिलों में एक भी नए संक्रमित मरीज की पहचान नहीं हुई है। इन जिलों में बांका, बेगूसराय, भोजपुर, बक्सर, गोपालगंज, जमुई, कैमूर, कटिहार, मधेपुरा, नालंदा, नवादा व सीतामढ़ी शामिल है। पिछले 24 घंटे में एक लाख इकतीस हजार चौरासी सैंपल की कोरोना जांच की गई। राज्य में फिलहाल कोरोना संक्रमण दर जीरो दशमलव जीरो सिक्स फीसदी हो गई है। एक दिन पूर्व राज्य में पंचानवे नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई थी। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में बाढ़ से क्षति हुए लोगों के लिए बिहार सरकार द्वारा उनके लिए क्या कदम उठानी चाहिए। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।